हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ blogger suhana shukla और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो सुबह सुबह उठकर मैंने सारा घर का काम कर दिया है, पूजा पाठ भी हो गई है और पराठे, कुछ रोटी, तुरई आलू की सब्जी, टमाटर डाल करके बना ली है। श्रेया को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए क्योंकि श्रेया के सर में दर्द है। श्रेया एक दो दिन का गैप हो गया है, एक जो मन टैबलेट थी तो शायद उसी के कारण हो, पर मैं आज जा रही हूँ लेने के लिए दवाइयाँ। कल कांवड़ यात्रा थी, इस कारण से नहीं गई क्योंकि आ, मुझे एक दो काम और करने हैं, तो भीड़ के कारण मैं नहीं गई थी कि भीड़ होगी इस कारण से। तो आज मैं जा रही हूँ। आज है मंगलवार और बाबा जी का पाठ कर लिया है मैंने, पूजा पाठ अच्छे से हो गई है हमारी और बस अब निकलते हैं हम।
तो आ गए हैं हम स्टेशन और बारिश की वजह से बड़ा कीचड़ कीचड़ सा है। एक जगह तो इतना काला काला दिख रहा था ऑटो से जब जा रहे थे, मैंने ऑटो इधर अगर छींटे वीटे पड़ गए तो सड़क खराब।
पूरा तो हम स्टेशन आ गए हैं, पूरा खाली स्टेशन है क्योंकि यहाँ से शायद ट्रेन इस साइड वाली जा चुकी है और चक्कर चक्कर से आ रहे ऑटो में बैठ के, डीजल वाला ऑटो था, डीजल महक रहा था। तो उस साइड चलते हैं ब्रिज में से, ये है ब्रिज।
तो हम आ गए हैं यहाँ पर और अब ये ब्रिज पार करेंगे। हमें जाना है उस पार क्योंकि ट्रेन में भी थोड़ा सा लेट है तो थोड़ी वेट कर लेंगे हम। ज़्यादा नहीं, मुझे दस पंद्रह दस पंद्रह मिनट वेट करना होगा और फिर ट्रेन आ जाएगी।
तो चलो ट्रेन का वेट करना पड़ेगा क्योंकि भीड़ भी नहीं है अभी, वेट करेंगे, थक गए इतने में ही।
मुझे श्रेया की दवाई के लिए जाना पड़ रहा है और मैं शनिवार का सोचा था मैंने कि मैं शनिवार को जाऊंगी, पर आज मंगलवार है। ट्रेन का अनाउंसमेंट हो गया है, आने वाली है कुछ देरी में, तो जैसे ही वो सामने दिख जाएगी तब मैं उठूँगी।
सभी लोगों के लाइफ में कुछ ऐसी एक चीज़ रहती है तो मैं आप लोगों को ही बताऊँ। ट्रेन से लेकर के एक बात है, जो कि फ़र्स्ट बार मैंने ट्रेन में सफ़र तय किया था। पहले उस समय थोड़ा सा लगता था कि हाँ ट्रेन एक जैसे अभी अपने लिए यानी कि हवाई जहाज़ हो गया, एरोप्लेन हो गया, बड़ी चीज़ है, ऐसे ही ट्रेन भी बड़ी चीज़ हुआ करती थी। तो जब मैं फ़र्स्ट बार ट्रेन में बैठी हुई थी, जब मैंने सफ़र तय किया था तो मैंने अपने हस्बैंड के साथ और अपने ससुराल वालों के साथ तय किया था, क्योंकि वो उस दिन शादी हुई थी और मैं ट्रेन से ही फ़र्स्ट बार अपने ससुराल आई हुई थी। तो वही था, ट्रेन में जब सफ़र की थी, वो ससुराल आई थी, तभी वो चीज़ याद आती है कि फ़र्स्ट बार मैं मैं अपने हस्बैंड के साथ थी और ससुराल वाले थे, उनके साथ मैंने ट्रेन में ट्रैवल किया था। बहुत बड़ी बात होती थी कि ट्रेन में जाना है, तो अच्छा लगा था। और बारिश के समय ये व्यू कितना अच्छा लगता है ना। तो ये देखो नर्मदा माता। तो यहाँ पर देखो जब हम शहर की तरफ़ आते हैं तो अलग ही दिखने लगता है कि हाँ हम शहर की तरफ़ आ गए हैं, क्योंकि यहाँ पर खेत खलिहान तो दिखने से रहे, बिल्डिंगें ज़्यादा दिखेंगी। तो आप लोग देख सकते हो हम मदन महल की ओर आ रहे हैं और मदन महल स्टेशन में हम रुकेंगे। एग्ज़ाम देकर आई थी जब से मैं अब जा रही हूँ, तो वही चीज़ याद आ रही कि कभी-कभी जाना मेरा थोड़ा सा अजीब सा रहता है कि हाँ मुझे ये चीज़ करनी है, वो चीज़, थोड़ा टेंशन वेंशन सा रहता है। आज मुझे क्या करना है, यानी मैं हमेशा कोई ना कोई काम लेकर जाती हूँ, जब भी जाती हूँ कि मुझे ये काम करना है। तो आज ये मुझे दो तीन, करीब तीन काम है, तो मैं करने की कोशिश करूँगी उतने टाइम तक, क्योंकि मुझे शाम को वापस भी होना है। इसलिए मैंने मन में सोच के रखा है कि ये सारे काम मुझे अभी, यानी जब मैं पहुँच रही हूँ मदन महल दस बज रहा है, सवा दस तक मैं जबलपुर पहुँच जाऊँगी, साढ़े ग्यारह, ये सॉरी साढ़े दस तक मैं यानी कि पौने ग्यारह तक मैं घर पहुँच जाऊँगी। तो इतने टाइम के बीच मुझे क्या-क्या करना है सारा कुछ मैंने सोच के रखा हुआ है। उसके बाद मुझे स्टेशन वापस आना है। और ये दिन जो ऐसा था ना, मैं अभी आगे और बता रही हूँ, क्योंकि ना मैं ऐसे कहीं जाती हूँ तो मेरे को सर दर्द तो होता ही होता है, क्योंकि जब घर बैठे बैठे हो जाता है। ये देखो पीछे से कौन देख रहा है, वो कैमरा ऑन नहीं किया, कोई ना कोई देखने लगता है, झांकने लगता है कि कर क्या रहा है। सोच रहे होंगे कि शायद ये बहुत सुंदर लग रही है, इस कारण से खुद को देख रही है। अब बेचारे को क्या पता कि भाई हमारा, मैं यूट्यूब व्लॉग के लिए वीडियो शूट कर रही हूँ। <laughs> वो देखो।
तो ये देखो कितनी अच्छी फैमिली बैठी हुई, एक बच्चा बैठा हुआ था, हस्बैंड वाइफ बैठे थे, सारे लोग, ये वो लोग खिड़की से देख रहे थे नज़ारा। हम आ गए हैं जबलपुर और ये भैया उतरे हैं तो हम उतरे हैं, ट्रेन तो पूरी खाली हो गई है। तो चलो अब चलना है अपन को, ऑटो ढूंढना है, यहाँ से अपन बाहर निकलते हैं, ऑटो ढूंढते हैं। ये बैग आजकल बहुत चले हैं, मैंने वो कई लोगों को ब्लॉग में भी देखा है, ये बैग आजकल ज़्यादा सामान के लिए ये वाले ब्लैक बैग चलने लगे हैं। तो यहाँ पर ये जो ड्रेस थी काफ़ी अच्छी लग रही थी ना, रेड वाइट में। और उसके बाद हम चलते हैं स्टेशन से बाहर निकलेंगे और भूख भी बड़ी ज़ोर की लगी है। तो यहाँ मुझे ये लिफ्ट मिल गई थी, तो मैंने बोला चलो इसी से उतरा जाए और निकलते हैं बाहर की ओर। उसके बाद ऑटो, यहाँ पर ऑटो तो बेवकूफ़ बनाते हैं ऑटो वाले, क्योंकि ये अंदर तक आ जाते हैं, यहाँ तक स्टेशन के अंदर, और बस यात्री को लूटते हैं। अगर क्यों न्यू कोई रहता है ना तो उनको बेवकूफ़ बना देते हैं। सौ रुपये का यानी कि किराया लगता है तो उनको ठग लेते हैं। तो ऐसा है, किसी भी जगह का एक बता रहे हैं। तो यहाँ पर मुझे ऑटो मिल गया और मैं जा रही हूँ। मैंने थोड़ा सा आगे चल कर के मुझे ऑटो मिल गया था, तो मैं तो घूमते फिरते मिल गया मुझे ऑटो, मैं निकल। और ये यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा था व्यू, मैंने ऐसे बिल्कुल अच्छे से कैप्चर कर लिया। चलो चलते हैं, मम्मी को पता है कि मैं आ रही हूँ, उनका दो बार कॉल आ गया, बेटा कहाँ पहुँची अभी तक आई नहीं। तो हमने बस ऑटो में बैठे हैं, आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने देखो थोड़ा सा मैंने वहाँ पर फेस यानी कि अपना दुपट्टा हटा लिया था, उसके बाद अब मैंने हटाया है दुपट्टा। तो अब मैं घर जाऊँगी। घर पहुँचते ही मुझे मिली है यहाँ पर चाय और थोड़ा सा नमकीन।
तो फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ और आए करीब दस मिनट हो गए मुझे। चाय पी रही हूँ, फिर मुझे दवाई लेने जाना है।
यहाँ पर ये देखो कुत्ता बेचारा कितना दुबला पतला हो गया है। और बस मैं निकलने का टाइम था क्योंकि चार बज रहा था, तो मैंने बोला चलो टाइम हो गया है। यहाँ पर मम्मी पापा बैठे हैं।
खा लो, जा रहे, बाय। चलो तो टाइम हो गया है, निकलते हैं अपन।
मम्मी पापा वहाँ पर बैठे हुए थे। मैं तो आ गई, कैमरा ऑफ़ कर दिया था मैंने। मैं सोच रही थी, बेचारे ये दोनों क्या सोच रहे होंगे मेरे बारे में। तो अब जो भी सोच रहे हों, वो कुछ बोलते नहीं और मैं भी कुछ उनसे पूछती भी नहीं हूँ। तो मैं निकल आई हूँ और जाते हैं स्टेशन। आज ऑटो वाला घुमा कर लेकर आया। स्टेशन की ओर तो आया, पर वहाँ पर ना कुछ पुलिस वाले खड़े हुए थे। उसने ना पलटा लिया ऑटो और फिर उसके बाद दूसरी रास्ते से लेकर आया। मैंने बोली कहाँ लेके जा रहा है ये? फ़र्स्ट बार मैं इस रास्ते से आई हूँ और यहाँ पर छोड़ के चला गया। तो यहाँ पर साइड यहाँ पर ना गाड़ियों का स्टैंड है। जो भी कोई कहीं जाता है तो अपनी गाड़ियाँ खड़ी करके चला जाता है, यहाँ पर स्टैंड पर लग जाती है। तो हम आ गए स्टेशन। सबसे पहला काम है हमको यहाँ से टिकट लेनी है, फिर अंदर अपन चलेंगे और ट्रेन का वेट करेंगे। तो मैं यही सोच रही थी, मेरे दिमाग में चल रहा था कि चलो अब दवाई तो ले ली है, क्योंकि श्रेया को लेकर मेरे को बहुत टेंशन होती है, दिमाग में चलता रहता कुछ ना कुछ। और कुछ कुछ बातें कहीं ना कहीं से सुनने को मिलती है, मैं ज़रूर आप लोगों के सामने रखूँगी उन बातों को। अच्छा नहीं लगता है, मेरे को कोई किसी से लेना देना नहीं है। और मेरे को ना बहुत इरिटेट टाइप का होता है जब मैं कुछ ज़्यादा यानी कि मेरे को ना कहीं ज़्यादा बात करने का मन नहीं करता है। और यहाँ पर मुझे बड़े पापा दिख गए थे घर के सामने ही रहते हैं, पीछे साइड। तो वो दिख गए, बोलते बेटा कहाँ जा रही है? तो मैंने बोली मैं जा रही हूँ। तो उनको भी उसी साइड जाना था, पर वो मैं टिकट लेने लगी और वो आगे चल दिए। वो पता नहीं कहाँ गए वो गए, पर मैंने बोली कोई ना, मेरे को तो जाना है, मैं तो जाती ही हूँ अकेले ही। तो मैं यहाँ पर आ गई हूँ और अब यहाँ पर ट्रेन का वेट करेंगे हम। और बताऊँ, मैंने चाय और थोड़ा सा नमकीन और एक कटोरी पोहा खाया है। अभी घर पर जब तक थी, जब तक मुझे भूख नहीं लगी और जैसे ही ट्रेन में बैठी, ट्रेन में यानी कि करीब आधा पौन घंटा हुआ है मुझे और उसके बाद मुझे इतनी ज़ोर की भूख लगी थी। और फिर यहाँ पर ना यानी कि फ़ेमस है कुछ कुछ जगह की यहाँ पर आलू बंडे तो मैंने वहाँ पर ख़रीदे नहीं। अब ये यहाँ का व्यू कितना अच्छा लग रहा है। मिलते हैं आप लोगों को कल, तब तक के लिए बाय बाय। आज का व्लॉग कुछ इस प्रकार। था।